हो गए तैयार? क्वेश्चन ऑफ द डे आज का क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पे। क्वेश्चन देखिए कितना शानदार। मैंने आपको वादा किया था 100 क्वेश्चन 100 टिप्स, 100 क्वेश्चन 100 टिप्स की बात कहा था। पर डे एक नए क्वेश्चन के साथ, नए फ्लेवर के साथ, बिल्कुल समझो आप गोल्ड प्लेटेड सिल्वर प्लेटेड आपका जो है फ्लेवर के साथ क्वेश्चन को फ्रेम करके आपके सामने पेश किया जाएगा। आईआईटी एडवांस यही करता है। मैंने कहा था आपको प्रीवियस क्लासेज में, यहाँ पे आपका अलजेब्रा होगा, यहाँ पे कैलकुलस होगा, एक नया क्वेश्चन को ट्रिग्नोमेट्री से उठाएगा, तीनों को मिक्सर ग्राइंडर में डाल के एक नया चीज निकालेंगे। अब पूछेंगे बताओ व्हाट इज दिस, क्या है ये? तो this is the IIT advance बच्चे। आईआईटी एडवांस में mingle question, fusion based question, multi concept question को पूछने का ट्रेडिशन चल पड़ा है। तो आइए क्वेश्चन देखता हूं मैं, क्वेश्चन है कैसा। ये क्वेश्चन आपको दिख रहा है प्रोबेबिलिटी का, बट ये क्वेश्चन है लिमिट का। आपको क्या दिख रहा है? This is the question of probability, but question किसका है? क्वेश्चन और लिमिट का क्वेश्चन है माय डियर। अब इस क्वेश्चन को मैं देखता हूं, इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे। आइए मैं इस क्वेश्चन को देखता हूं कैसे बनाएंगे। इस क्वेश्चन को मैं ठीक करता हूं आपके पास। अब इस क्वेश्चन का जो कंसेप्ट अपने पास है इसे छोटा कर दिया पहले। अब देखो क्वेश्चन में क्या अपने पास है। अब यहां से क्वेश्चन की बात कर रहा हूं मैं। हमारे पास क्वेश्चन है, a bag contains a large number of white and black balls. अपने को नहीं पता तो मैं लिख रहा हूं व्हाइट बॉल। व्हाइट बॉल कितने? व्हाइट बॉल्स नहीं, मार्बल्स। व्हाइट मार्बल्स कितने? तो व्हाइट मार्बल्स हमारे पास है, ये मान लो एन, और दोनों का प्रोपोर्शन इक्वल है बच्चे, तो ब्लैक कितना हो गया? तो ब्लैक की बात करोगे, ब्लैक मार्बल्स की बात करोगे, ये भी हो गया एन। तो टोटल मार्बल्स कितने हो गए? टोटल मार्बल्स हो गए आपके पास, ये हो गया आपके पास two N. Total number of marbles हो गया टू एन। आपको क्या करना, आपको करना है बच्चे ऐसे समझोगे, एन मार्बल यहाँ पे है और एन मार्बल यहाँ पे है, इसमें व्हाइट और ब्लैक मिला हुआ बच्चे। तो यहाँ से अपन क्या करते हैं, यहाँ से फाइव निकालते हैं, फाइव अपन यहाँ से ड्रा करते हैं। ऐसा निकालना है कि फर्स्ट में हमारे पास एग्जैक्टली वन वाइट हो और सेकंड वाला में सैंपल में एग्जैक्टली थ्री वाइट हमारे पास हो। यही क्वेश्चन का कंसेप्ट पूछा जा रहा है। सॉरी, एग्जैक्टली थ्री ब्लैक हो, फर्स्ट में हमारे पास एग्जैक्टली वन ब्लैक हो और सेकंड में हमारे पास एग्जैक्टली थ्री ब्लैक हो। इस बात का ख्याल रखना है। तो देख बच्चे मैंने क्या किया इस क्वेश्चन में, मैं इसे आगे बढ़ाता हूं क्वेश्चन में। अब मुझे चाहिए क्या, रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी। रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा हूं मैं। अब देखो यहां से क्या लिखूंगा मैं, अब यहां से लिखूंगा मैं इसको ऐसे, यहां लिखूंगा लिमिट, चूंकि हमारे पास n tends to infinite, limit क्यों लगाया, ये लार्ज नंबर है, पता नहीं n कितना है बच्चे, n डिफाइन नहीं है हमारे पास कितना है, तो अनलिमिटेड है, इससे उसको लिखा हमने अनलिमिटेड से फाइंड, फाइंड करना है तो लिमिट लगाया n tends to infinite. अब इसकी बात करूंगा मैं, फर्स्ट की बात करूंगा मैं, हमारे पास दो दो पार्ट है, ऐसे दो पार्ट है बच्चे, ये हो गया आपका टू एन सी फाइव और ये भी हो गया two N C five. And चाहिए, एंड क्यों चाहिए, एंड इसलिए चाहिए बच्चे, क्वेश्चन में है दिस एंड दिस, दो सैंपल चाहिए। एंड का मतलब होता है मल्टीपल और का मतलब होता है प्लस। अब यहां से चाहिए क्या बच्चे, first sample contains one black marble, one black चाहिए एन सी वन और नेक्स्ट बच गया आपका एन सी फोर। सेकेंड की बात करोगे तो एन सी थ्री और बचेगा आपका एन सी टू। यही आपके पास आंसर हो गया, यही आपके पास आंसर हो गया। अब इसे खोलना है, अब लिमिट का काम करेंगे, परमुटेशन कॉम्बिनेशन का काम आपका हो गया, प्रोबेबिलिटी का आपके पास काम हो गया, प्रोबेबिलिटी में जो चाहिए था वो सब कुछ कर लिया। अब नई बात करूंगा मैं यहाँ से, अब यहाँ हाइयर कॉन्सेप्ट आ गया लिमिट का। अब इसकी बात मैं करूंगा, देखिएगा अब मैं इसकी बात कर रहा हूँ, लिमिट की बात कर रहा हूँ, तो देखिए इस क्वेश्चन में लिमिट में कैसे क्या करेंगे। अब यहाँ लिखता हूँ मैं रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा हूँ मैं, तो देखिए तो क्या हो गया ये, यहां से लिखूंगा मैं limit n tends to infinite, बिल्कुल सही है बच्चे, इसको ऐसे लिख दिया आपने यहां से। अब एन सी वन ये अपने पास हो गया n, N C four, N का four factor, n, n minus one, n minus two, n minus three, ये हो गया इसका फोर फैक्टर, अपॉन हो गया फैक्टोरियल फोर। फैक्टर फोर का मतलब कितना हो गया, यहां से क्या लिखोगे आप, आप लिखोगे four into three into two into one, बिल्कुल सही है। यहां से अपॉन में इसकी बात भी करेंगे, अब इसको पहले ब्रेक करो अच्छा रहेगा। एन सी थ्री ये अपने पास हो गया n into n minus one, n minus two, बिल्कुल सही है। अगेन एन सी टू, इसको भी खोलो आप, इसे खोलो, इसे कैसे खोलेंगे आप, तो देखिए बच्चे इसे खोलेंगे आप यहाँ से N C two n into n minus one, ये कंडीशन आ गया। अब मैं यहाँ से लिखता हूँ ऐसे, ये लिखा अपॉन में, अपॉन में हो गया फैक्टर थ्री, अपॉन हो गया इसके लिए फैक्टोरियल टू। अब इसे ब्रेक किया जाए आपका टू एन सी फाइव को, तो टू एन सी फाइव को मैं ब्रेक करता हूँ। जब देखिए उसके लिए क्या करेंगे आप, टू एन सी फाइव कैसे ब्रेक होगा, अब देखिए यहाँ से इसका लिखता हूँ टू एन सी फाइव का five factor, two n, two n minus one, two n minus two, two n minus three and two n minus four, ये हो गया बच्चे one two three four five factor, यहाँ भी फाइव फैक्टर, यहाँ भी फाइव फैक्टर। इसका मतलब क्या हुआ, इसका स्क्वायर कर दो ना आप, इसका स्क्वायर कर दो बच्चे, इसका स्क्वायर कर दोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये हमारे पास ऊपर आ गया फैक्टोरियल फाइव, ऊपर आ गया फैक्टोरियल फाइव, ये कंडीशन बना। अब कुछ नहीं करने का, अब केवल सोल्व करना है बच्चे, अब इसे ब्रेक करना है। अब यहाँ से मैं कॉन्सेप्ट को उठाता हूँ, देखेंगे आप। अब यहाँ से मैं एक सिंपल सी बात करता हूँ क्वेश्चन में, अब यहाँ के बाद देखो क्या किया, अब यहाँ लिखता हूँ बच्चे, जहां जहां एन है कितनी बार एन निकाल लो, जब भी इनफाइनाइट बाय इनफाइनाइट कंडीशन रहे तो हायर से डिवाइड करते हैं। क्या करते हैं, जब भी इनफाइनाइट बाय इनफाइनाइट कंडीशन हो तो हायर से डिवाइड किया जाता है। ऊपर गिनती गिन लो आप, N one time, two time, three time, four time, five time, six time, seven time, eight time, nine time, ten time. N का पावर टेन आ गया आपका न्यूमरेटर में, एन का पावर टेन आ गया डिनोमिनेटर में, दोनों कैंसिल हो गए, आपका काम हो गया। अब देखिएगा दोनों कैंसिल हो गया बच्चा, बिल्कुल सही है। उसे कैंसिल करो, जो बच रहा उसको लिखो, ये बच रहा हमारे पास, ये हमारे पास हो गया 120 इंटू वन ट्वेंटी, बिल्कुल सही है। इसकी बात करोगे तो ये हो गया आपका four into three into two into one, यहाँ से अपने पास सिक्स इंटू टू, अब यहाँ से टू निकालोगे, एक टू, टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर कितनी बार, टू का पावर टेन आ गया बच्चे, टू का पावर टेन यहाँ से आ गया, क्योंकि टू स्क्वायर टू हमारे पास फाइव टाइम है, उसका स्क्वायर है, तो टू का पावर टेन हमारे पास एक्स्ट्रा आ गया। अब इसे खोल दें आप, इसे खोल देंगे, चार तिया बारह, ये अपने पास हो गया दिस वन। अब और खोलेंगे, छः दूनी बारह, तो यहाँ से हो गया आपका दिस वन, ये अपने पास टेन टेन हो गया बच्चे। और कुछ किया जाए, यहाँ से इसको कट करोगे तो ये हो गया अपने पास फाइव, यहाँ से फिर कट करोगे तो ये हो गया आपका टू का पावर नाइन, ये अपने पास फिर से हो गया फाइव, तो ये बन गया आपका two twenty five, twenty five by कितना हो गया नीचे, नीचे अपने पास हो गया पाँच सौ बारह, ये आंसर हो गया। So this is the answer my dear. अब जरा ऑप्शन की ओर आते हैं, अब जरा गौर से देखो अपने ऑप्शन को, ऑप्शन कहाँ हुआ, आप बुलाओ, आप ऑप्शन को बुलाइए, ऑप्शन आप कहाँ हैं, जल्दी आइए। ये हमारे पास ऑप्शन है, option number A, option A है बच्चे फाइव बाई ट्वेंटी, आपका ट्वेंटी फाइव अपॉन फाइव ट्वेल्व, तो ट्वेंटी फाइव अपॉन फाइव ट्वेल्व हमारे पास ऑप्शन था, तो ये अपने पास ऑप्शन हो गया, ये अपने पास ऑप्शन हो गया ट्वेंटी फाइव अपॉन फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। ये क्वेश्चन था, इसे बोलते हैं, ये this is the question of the day. ये क्वेश्चन हुआ, एक क्वेश्चन करने पे तसल्ली हो जाएगी, मन आपका भर जाएगा, ज़्यादा नहीं, आपको पर डे मेरे लिए फोर टू फाइव मिनट समय देना है, चार से पाँच मिनट मैक्सिमम, और मैं रोज करूंगा आपके साथ नई नई बातें मैथमेटिक्स के साथ। ओके, तो बने रहें क्रिएटिव के साथ। So always be creative, join creative. See you my, see you my dear, see you next time, bye bye, take care.